लेक्चर नंबर एक है। आपने पीडी पीपीटी नहीं लगाई यार, आपने वो लगाई है। क्या बोलते हैं उसको? एक सेकंड। पीपीटी कहाँ है इसकी सर? पीडीएफ है ये। हे गाइस, आप वेरी गुड वाला गुड मॉर्निंग। कैसे हैं आप सभी? मैं रिया राठौड़ एक बार फिर से आप सभी का स्वागत करती हूँ पीडब्ल्यू के एप्लीकेशन पर, और मैं ये उम्मीद करती हूँ कि आप सब बहुत अच्छे होंगे, आप लोग की स्टडी काफ़ी अच्छी चल रही होगी। साढ़े दस बज रहे हैं, स्टैटिक जीके का एक बहुत प्यारा सा सेशन होता है। आई होप सो आपको वॉइस मेरी क्लियर होगी, है ना? बिल्कुल ऑडियो वीडियो आप लोगों को क्लियर होगा। बाकी शुरू करें आज का सेशन, शुरू करें शुरू करें शुरू करें। आज बोर्ड बहुत ऊंचा लगा है, हमको भी ऐसा लग रहा है जैसे पहाड़ पे पहुंचा दिया हो हमको, हैं? ठीक है, स्टार्ट किया जाए आज का सेशन। कर दें कर दें कर दें, शुरू कर दें, आ जाओ। तो शुरू करते हैं, शुरू करते हैं, शुरू करते हैं। जितने भी लोग हैं, हाँ मैं बिल्कुल एकदम ठीक हूँ, आप बताएं आप कैसे हैं? वॉइस स्लो है सर? एक बार वॉइस चेक कर लीजिए प्लीज़। चलो ठीक है, वॉइस तो वैसे क्लियर है, एक बार आप अपने साइड से चेक कर लो, है ना? जितने लोगों को लग रहा है वॉइस का इशू है तो एक बार आप अपने साइड से चेक कर लो वॉइस। वॉइस तो ठीक है, क्लियर है। आज हम लोग जो पढ़ने वाले हैं वो पढ़ने वाले हैं स्पोर्ट्स, यानी कि अगर हम बात करने की कोशिश करते हैं तो खेल, है ना, स्पोर्ट्स। ठीक है, आज का जो हमारा टॉपिक रहने वाला है वो रहने वाला है स्पोर्ट्स का, यानी कि अगर हम बात करें तो खेल। अच्छा, सबसे पहले अगर हम बात करते हैं स्पोर्ट्स को लेकर के तो भाई इम्पोर्ट, सबसे पहले तो हम बात करेंगे नेशनल, है ना? कोई भी अगर नेशनल है या कोई भी एक नेशनल है तो उसका जो गेम है या उसका जो स्पोर्ट्स है वो हम लोग आज सीखने वाले हैं। अच्छा, इसके अलावा स्पोर्ट्स टर्मिनोलॉजीज हम लोग देखेंगे, हालांकि हमारे एग्जाम में रेयर होता है बट एसएससी पूछ लेता है, इसलिए एक नज़र हम लोग इस पर घुमाएंगे। नेक्स्ट हम लोग पढ़ने वाले हैं स्पोर्ट्स इक्विपमेंट और स्पोर्ट्स ट्रॉफीज, है ना, स्पोर्ट्स इक्विपमेंट्स और स्पोर्ट्स ट्रॉफीज। और उसके बाद हम पढ़ने वाले हैं हिस्ट्री ऑफ ओलंपिक, प्लस अगर हम देखेंगे तो ओलंपिक गेम्स। तो ये आज के सेशन में हम लोग कवर करने वाले हैं, ठीक है। तो जितना हो पाएगा उतना आज कर लेते हैं, बाकी का हम लोग क्या कर लेंगे कल वाले सेशन में जो है वो कवर कर लेंगे। सबसे पहले अगर हम बात करते हैं तो सेम वही बात हम आपको रिपीट करेंगे कि पीडीएफ, जो आपको पीडीएफ अपलोड होती है उसी पीडीएफ को आप कम से कम five to six times, five to six times आप क्या कर लें, आप रिवीजन करें। रिवीजन आप लोग जो है वो करें, प्लस आप बाद में क्या कर सकते हैं, चीज़ों को लिख लिख करके याद कर सकते हैं, ठीक है, क्योंकि साथ में नोट्स बनाना पॉसिबल नहीं है, ये हम आपको रोज बताते हैं, क्योंकि मेरे पास तो पीपीटी है, आपको क्या करना पड़ेगा? आपको लिखना पड़ेगा, ठीक है? शुरू करें शुरू करें शुरू करें। सबसे पहले अगर हम देखने की कोशिश करते हैं तो सबसे पहले आपका आता है अमेरिका, और अक्सर पूछा जाता है कि अमेरिका का जो नेशनल गेम है वो कौन सा है, तो अमेरिका का नेशनल गेम जो है वो है आपका क्या, तो वो हो जाएगा बेसबॉल, ठीक है। अमेरिका, अमेरिका का बेसबॉल। अगर हम इंग्लैंड और ऑस्ट्रेलिया की बात करते हैं, इफ इंग्लैंड और ऑस्ट्रेलिया दोनों का नेशनल गेम क्या बनेगा, बैडमिंटन जो है वो बनेगा। अच्छा, मलेशिया की अगर हम, सॉरी क्या बोल रहे हैं हम, ये बोर्ड सच में बहुत ऊंचा है आज। देखो अमेरिका की अगर हम बात करते हैं तो बेसबॉल, इंग्लैंड की अगर हम बात करेंगे और ऑस्ट्रेलिया की तो दोनों का क्रिकेट होगा। मलेशिया की अगर हम बात करते हैं तो बैडमिंटन। अच्छा, अपना प्यारा भारत हॉकी और पाकिस्तान। देखो आपको कहीं पर भी ये लिखा नहीं मिलेगा कि इंडिया का जो नेशनल गेम है ना, इंडिया का नेशनल गेम, इंडिया का नेशनल गेम ये क्या है, ये है हॉकी। हॉकी, इंडिया का नेशनल गेम हॉकी। ये आपको कहीं लिखा हुआ नहीं मिलेगा, लेकिन क्योंकि हम पढ़ते आ रहे हैं और हमारे यहाँ हॉकी को बहुत ज़्यादा मानते हैं, तो इसीलिए अगर मैं आपसे ये कहूँ कि हॉकी को क्या कहा जाता है, हॉकी को नेशनल गेम कहा जाता है, ठीक है। हॉकी को क्या कहते हैं, हॉकी को हम नेशनल गेम कहते हैं। अच्छा, इसके अलावा जब हम स्पेन की बात करते हैं तो ये भी पूछा जाता है कि भाई बुल वार, बुल या फिर अगर हम बात करते हैं तो सांड जो आ, वार है, सांड युद्ध है, ये कहाँ का नेशनल गेम है, तो ये आपका स्पेन का नेशनल गेम हो जाएगा। वहीं अगर हम बात करते हैं ब्राज़ील की, तो ब्राज़ील का कौन सा होगा, ब्राज़ील का फुटबॉल हो जाएगा, ठीक है। बाकी रशिया का तो रशियन हॉकी है, बहुत ज़्यादा नहीं है, फिफ्टीन या सिक्सटीन प्लस के आसपास कंट्रीज हैं जिनके नेशनल गेम्स हम लोगों को क्या करने हैं, सीखने हैं। सबसे पहले अगर हम बात करते हैं तो अमेरिका, तो ध्यान से देखो, America baseball, England cricket, Australia cricket, Malaysia badminton, Bharat hockey, Pakistan hockey, Spain सांड या बुलवार, और ब्राज़ील की अगर हम बात करते हैं तो ब्राज़ील का क्या हो जाएगा, ब्राज़ील का हो जाएगा फुटबॉल, ठीक है। तो अमेरिका बेसबॉल, साथ ही में इंग्लैंड और ऑस्ट्रेलिया की अगर हम बात करते हैं तो आंसर हमारा क्या बनता है, क्रिकेट। मलेशिया की अगर हम बात करते हैं तो बैडमिंटन। भारत और पाकिस्तान की अगर आप बात करोगे तो भारत और पाकिस्तान का कौन सा हो जाएगा, हॉकी। भारत और पाकिस्तान का हॉकी। अच्छा, ताइक्वांडो बहुत बार पूछा गया है, तो ताइक्वांडो कहाँ का होगा, तो ताइक्वांडो हो जाएगा आपका कहाँ का, दक्षिण कोरिया का। और इफ अगर हम चाइना की बात करेंगे तो चाइना का क्या होगा, टीटी। टीटी का मतलब होता है टेबल टेनिस, ठीक है। कनाडा का बहुत बार पूछा गया है, तो आइस हॉकी कहाँ का होगा, तो ये कनाडा का हो जाएगा। अगर हम इंडोनेशिया की बात करते हैं तो बैडमिंटन। जापान की अगर हम बात करते हैं तो जूडो, ठीक है, जब हम जूडो की बात करेंगे तो कहाँ का होगा? जापान का। अच्छा, इसके अलावा भूटान, बहुत बार आपके एसएससी ने पूछा है कि भूटान का नेशनल गेम्स कौन सा है, तो भूटान का नेशनल गेम हो जाएगा आर्चरी। आर्चरी का मतलब होता है तीरंदा-, तीरंदाजी। अच्छा, आप मुझे ये बताओ, पहली आर्मलेस जो फीमेल आर्चर, आर्चर थी जिनका नाम था शीतल देवी, आपको याद है कहाँ से बिलोंग करती हैं? पहली आर्मलेस, आर्मलेस तीरंदाज शीतल देवी, बताओ जरा कहाँ से बिलोंग करती हैं? स्कॉटलैंड की अगर हम बात करते हैं तो याद नहीं, लेकिन बांग्लादेश हमारे लिए इंपॉर्टेंट बनता है क्योंकि बांग्लादेश हमारा पड़ोसी है। तो जब हम बांग्लादेश की बात करते हैं तो आंसर हमारा क्या बनेगा? कबड्डी। ठीक है, ठीक है, बांग्लादेश का क्या हो जाएगा? कबड्डी। जम्मू कश्मीर से है, चलो एटलीस्ट तुम्हें समझ आ रहा है, ये चीज़ बहुत अच्छी है, आंसर कर पा रहे हो, ये लिटरली बहुत अच्छी बात है। मैंने सिर्फ आर्मलेस आर्चर के बारे में आपसे पूछा था और आपने आंसर कर दिया मैम जम्मू कश्मीर, इसका मतलब आप पढ़ रहे हैं। अच्छा लगा देख करके, खुशी हुई सुन करके। आओ, अच्छा, इसके बाद अगर हम बात करते हैं तो आप लोगों को बस केवल और केवल किसका याद रखना है? श्रीलंका, वॉलीबॉल। श्रीलंका के अलावा इसराइल की अगर हम बात करते हैं तो इसराइल का क्या हो जाएगा? इसराइल का हो जाएगा फुटबॉल। ठीक है, इसराइल का कौन सा? तो इसराइल का हो जाएगा फुटबॉल। श्रीलंका का वॉलीबॉल, इसराइल का फुटबॉल। इससे पहले हमने क्या क्या पढ़ा? बांग्लादेश का कबड्डी, भूटान का तीरंदाजी, जापान का जूडो, जर्मनी का भी याद रख लेना, जर्मनी का भी फुटबॉल बड़ा फेमस है। इसके अलावा इंडोनेशिया का बैडमिंटन, कनाडा का आइस हॉकी, चाइना की अगर हम बात करते हैं टेबल टेनिस, और साउथ कोरिया की अगर हम बात करेंगे तो ताइक्वांडो। इसके बाद अमेरिका का बेसबॉल है, इंग्लैंड का और ऑस्ट्रेलिया का क्रिकेट है, मलेशिया का बैडमिंटन है। भारत की अगर हम बात करते हैं, भारत और पाकिस्तान का हॉकी है। स्पेन की अगर हम बात करते हैं तो बुलवार हो जाएगा, और ब्राजील की अगर हम बात करते हैं तो फुटबॉल हो जाएगा। बिल्कुल भाई, जापान का क्या है? जापान का जूडो। ठीक है, अच्छा, अब ये है आ, मतलब आप लोगों की जो शब्दावली, शब्दावली का मतलब होता है कि जो टर्म्स हम लोग यूज करते हैं, है ना, जैसे चाइना मैन किसमें यूज करते हैं बेटा, इसमें से बहुत सारी टर्म्स ऐसी हैं हम आपको सच्ची बता रहे हैं जो हमें खुद नहीं पता, लेकिन भाई क्योंकि एग्जामिनर पूछता है, सीधी सी बात है, तो एक बार हम सिर्फ रीड कर देते हैं, एक बार आप सिर्फ सुनिएगा, ठीक है, फिर जो इम्पोर्टेंट होगा वो हम आपको टिक कर देंगे, ठीक है, क्योंकि इतने सारे स्पोर्ट्स होते हैं तो हर चीज के बारे में पता होना ये पॉसिबल नहीं है, है ना, है ना। ऐसा नहीं है मैंने सर्च नहीं किया, मैंने रिसर्च नहीं किया, मैंने देखा, लेकिन कभी-कभी कुछ चीज़ें क्लियरली नेट पर भी तो नहीं शो होती हैं, ठीक है। तो ध्यान से देखो, चाइना मैन है, पॉपिंग क्रीज है, डेड बॉल है, थर्ड मैन है, सिली पॉइंट है, गली है, ओवर है, थ्रो हुक है, पुल है, मेडन है, पिच है। देखो मुझे सिर्फ पिच का पता है, स्टंप का पता है, ठीक है। इसके अलावा अगर हम बात करते हैं तो बेल्स है, पवेलियन है, फॉलो ऑन है, एसेज है, कैरम है, गुगली नकल बॉल है। साथ ही में अगर हम बात करते हैं, हाँ जी, अच्छा, फॉलो थ्रू स्विंग है, ब्रेस है, डेट्रिक है, यॉर्कर है, रनर है, मुझे रनर का भी पता है, डेकवर्थ लुइस है, बेंड योर बैक। तो ये जो सारे शब्द है ना, अच्छा तुम्हें सब पता है, हाँ, ये सारे के सारे शब्द किसमें यूज होते हैं, तो ये सारे के सारे शब्द क्रिकेट में यूज होते हैं, ठीक है। मेरे को कोई पूछे भाई बैट किसमें यूज होता है, बॉल किसमें यूज होता है, तो मैं कहूँ क्रिकेट में, ठीक है। बैट और बॉल किसमें यूज होता है, तो भाई क्रिकेट में यूज होता है। तो स्पेशली अगर हम बात करें तो चाइना मैन आपके एग्जाम में पूछा जा चुका है, बस बाकी तो इतना ही है, है ना, चाइना मैन, ठीक है। तो चाइना मैन का संबंध किससे हो जाएगा, तो चाइना मैन का संबंध हो जाएगा क्रिकेट से, ठीक है। चाइना मैन का संबंध क्रिकेट से। जब जब बच्चों को पढ़ाते हैं तो बच्चे कहते हैं मैम आपको सबसे अच्छा टॉपिक कौन सा लगता है, मैंने कहा ये। बच्चे पूछते क्यों, क्योंकि इसमें मेरे को, हम आपको एक्स्ट्रा बोलते हुए दिखेंगे ही नहीं, जितना लिखा है हम आपको उतना ही बोलते हुए दिखेंगे ना, इसके अलावा एक्स्ट्रा हम कुछ भी नहीं बोलेंगे अपने मुंह से। <laughs> सुनो, उसके बाद अगर हम हॉकी की बात करते हैं तो देखो बुली है, अंडर कटिंग है, पेनल्टी कॉर्नर है, करी है, ट्राई ब्रेकर है, पुशन है, स्कूप है, ट्रिबल है, हाफ बैक है, एस्ट्रोटर्फ है, शॉर्ट कॉर्नर है, पेनल्टी शूट आउट। सिर्फ पेनल्टी, पेनल्टी शूट आउट का थोड़ा बहुत हम लोगों ने पढ़ा है, सुना है, तो ये हो जाएगा आपका penalty shoot out. Penalty shoot out के अलावा अगर हम बात करें तो यार्ड हिट कई बार एग्जाम में पूछा गया है कि भाई इसका संबंध जो है वो किससे है, तो याद रखिएगा यार्ड हिट, यार्ड हिट का संबंध किससे होगा, हॉकी से, ठीक है। ये दौर भी निकल जाएगा, नया दौर फिर आएगा लौट करके, परेशान ना होइए। हाँ जी, यार्ड हिट किससे होगा, तो हॉकी से होगा। फुटबॉल की अगर हम बात करते हैं तो फुटबॉल वाले तो सुने सुनाए आसान है, फुटबॉल के टफ नहीं है। देखो किक है, कमर बैंक है, आ, मतलब कमर बैक, इसके अलावा रिबाउंड है, बेस लाइन है, डिफेंडर मूव हैट्रिक है, फुटबॉल स्टॉपर है, फ्री किक है, ट्राई ब्रेकर हैंडबॉल है, स्वीपर है, थ्रो इन है, हैंडबॉल फाउल्ट। तो ये जितने भी शब्द आपको देखने को मिलेंगे ये सारे के सारे किसमें, फुटबॉल से आपको देखने को मिलेंगे। तो यहाँ से क्वेश्चन कहाँ से बनेगा मैम, ट्रॉफी से क्वेश्चन बनेगा ना कि किस ट्रॉफी का संबंध किस खेल से है, ठीक है, किस ट्रॉफी का संबंध किस खेल से है। अच्छा, गोल्फ की अगर हम बात करते हैं तो सैंड टूप है, है ना, सैंड टूप है, टी शॉट है, एस है, अल्बाट्रॉस है, पेग है, डबल ईगल फ्लैग है। ये पूछा जा चुका है कि डबल ईगल फ्लैग जो शब्द यूज होता है ये कहाँ पर यूज होता है, तो डबल ईगल फ्लैग है, अप्रो-, अप्रोच फुट है, कॉडोर डॉगल है, बैलनिंग है, बड़ी बोगी है, बंकर है, कैडी है, कलाग्रीप है, फेडेक्स है, प्रिंस ऑफ वेल्स है। प्रिंस ऑफ वेल्स भी कई बार इस्तेमाल हुआ है। तो अगर हम बात करते हैं प्रिंस ऑफ वेल्स की, तो प्रिंस ऑफ वेल्स का इस्तेमाल भी किस में होता है, तो गोल्फ में इसका इस्तेमाल होता है।
ठीक है, याद रखिएगा। अगर हम बात करते हैं प्रिंस ऑफ वेल्स, तो प्रिंस ऑफ वेल्स का इस्तेमाल किसमें होता है? तो इसका इस्तेमाल होता है गोल्फ में, ठीक है। अच्छा, इसके अलावा अगर हम बात करते हैं बैडमिंटन, तो देखो सर्विस कोर्ट, सर्विस कोर्ट ये तो पता ही होएगा, सर्विस कोर्ट जब मुझे पता तो तुम्हें डेफिनेटली पता होएगा। सर्विस कोर्ट है, शटल कॉक है, लव है, नेट है, फॉरहेड है, स्मैश, स्मैश सबसे तेज स्मैश का रिकॉर्ड किसके नाम पर है? जरा बताओ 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 बताओ। स्मैश याद आया किसी को? सबसे तेज हिट तान, वो हम लोगों ने पढ़ा था ना, तान ताई बूंग, उनके रिकॉर्ड को ब्रेक किया था जो मलेशिया से थे, तान ताई बूंग, ठीक है। हाँ जी, बताओ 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 बताओ। देखो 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 देखो, बैडमिंटन सर्विस कोर्ट है, शटल कॉक है, लव है, नेट है, फॉरहेड है, स्मैश है, हाँ डबल फॉल्ट है। तो अगर हम बात करने की कोशिश करते हैं तो स्मैश सात्विक, सात्विक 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 सात्विक, अरे गजब कर दिए हो भाई तुम लोग। हाँ जी, आंसर हमारा क्या बनेगा? तो आंसर हमारा बनेगा सात्विक, ठीक है। आंसर क्या बनेगा? सात्विक। अच्छा, टेनिस की अगर हम बात करते हैं तो बेसबॉल है, सर्विस है, ड्रॉप शॉट है, ग्रैंड स्लैम, ग्रैंड स्लैम साल में कितने ग्रैंड स्लैम होते हैं? चार ग्रैंड स्लैम होते हैं। अभी रिसेंटली एक ग्रैंड स्लैम है जो कार्लोस अल्कारोस ने जीता है, उसका नाम बताओ, कौन सा ग्रैंड स्लैम है, किसको हराया था? नोवाक जोकोविच को हराया था। तो बेस लाइन है, बेस लाइन के अलावा सर्विस है, सर्विस के अलावा ड्रॉप शॉट है, ग्रैंड स्लैम है, विम्बलडन है, ड्यूस है, ब्रेक पॉइंट है, गेम पॉइंट है, ठीक है, ब्रेक पॉइंट है, गेम पॉइंट है, और एक शब्द है एस। तो एस का संबंध भी किससे होगा? हाँ जी, एस का संबंध भी किससे होगा? तो एस का संबंध भी हो जाएगा आपका टेनिस से, ठीक है, एस का संबंध भी हो जाएगा टेनिस से। आगे बढ़े, हाँ, साल में चार ग्रैंड स्लैम होते हैं, Australian Open, French Open, Wimbledon Open, US Open. और रिसेंटली कार्लोस अल्कारोस ने विंबलडन ओपन जीता था, याद है किसी को? विंबलडन ओपन कार्लोस अल्कारोस। अगर हम बात करते हैं शतरंज, यानी कि शतरंज का मतलब होता है चेस। यहाँ से शब्द आपको सुने सुने हुए दिखेंगे, जैसे कि किंग इंडियन डिफेंस है, गैम्बिट मूव है, चेकमेट, गतिरोध इस्तीफा है, ग्रैंड मास्टर है, वजीर है, घोड़ा है, राजा है, रानी है। अच्छा, ग्रैंड मास्टर की अगर हम बात करते हैं तो अब तक भारत के पास टोटल ग्रैंड मास्टर कितने हैं? तो ma'am eight to eighty two. Bharat के पहले ग्रैंड मास्टर कौन थे? तो Viswanathan Anand. First female grand master कौन थी? तो भाई एम एस सुब्बुलक्ष्मी, ठीक है, विजय लक्ष्मी थी, सुब्बुलक्ष्मी नहीं थी, सुब्बुलक्ष्मी तो पहले गायिका थी। First female grand master Vijaya Lakshmi, है ना, फर्स्ट फीमेल ग्रैंड मास्टर। एक सेकेंड हम सर्च कर लें, फर्स्ट फीमेल ग्रैंड मास्टर, First female grand master of India, first female grand master of Subbaraman Vijay Lakshmi, वही तो हमने कहा, Subbaraman Vijay Lakshmi first female grand master of India, first female, first female grand master, first female grand master of India, first female grand master of India, first female grand master of India M S Vijay Lakshmi, है ना, सुब्बारमन विजय लक्ष्मी, सुब्बा रमन विजया लक्ष्मी, विजया लक्ष्मी, सुब्बारमन विजय लक्ष्मी, ठीक है, सुब्बारमन विजय लक्ष्मी। एम एस सुब्बू लक्ष्मी की अगर, एम एस सुब्बू लक्ष्मी की अगर हम बात करते हैं तो वो पहली गायिका थी, ठीक है, तो इनका नाम क्या हो जाएगा? सुब्बारमन विजय लक्ष्मी, सुब्बारमन विजय लक्ष्मी। बाकी फर्स्ट मेल ग्रैंड मास्टर तो शायद ही कोई हो जिसको ना पता हो, विश्वनाथन आनंद जो है वो फर्स्ट मेल ग्रैंड मास्टर है। भारत को अब तक टोटल ग्रैंड मास्टर कितने मिल चुके हैं? टोटल, टोटल तो total eight to eighty two grand master जो है वो इंडिया को अभी तक मिल चुके हैं। सबसे ज़्यादा ग्रैंड मास्टर तमिलनाडु से हैं, ठीक है, सबसे ज़्यादा तमिलनाडु। मतलब कि अगर चेस का कोई टूर्नामेंट होता है उसको जो जीतता है वही तो ग्रैंड मास्टर कहलाता है। तो सबसे ज़्यादा चेस मतलब अब तक टोटल भारत के पास कितने ग्रैंड मास्टर आ गए? तो एट टू एटी टू, ठीक है। वजीर है, घोड़ा है, राजा है, रानी है, इन सबका संबंध किससे है? टेनिस से। एथलेटिक्स की अगर हम बात करते हैं तो जंप है, क्रॉस कंट्री है, फोटो फिनिश है, रिले है, ट्रैक है, लेन डिस्कस थ्रो है, हैमर थ्रो है, हाई जंप है, हर्बल्स है, शॉर्ट पुट है। अच्छा, डिस्कस थ्रो देखा, वो ब्लैक कलर का एक गोल गोल सा होता है, उसको हम ऐसे करके ऐसे फेंकते हैं, डिस्कस थ्रो, है ना, ऐसे करके ऐसे, है ना, डिस्कस थ्रो, ठीक है। उसके बाद हाई जंप है, शॉर्ट पुट, वो जो एक गोला सा होता है लोहे का, है ना, पाँच के जी का, तीन के जी का, या अकॉर्डिंग टू जो आपको ठीक लगता हो, है ना, आठ के जी का भी हो सकता है, तो शॉर्ट पुट। तो ये सबका संबंध किससे हो जाएगा? तो इन सबका संबंध हो जाएगा आपका एथलेटिक्स से। कुश्ती की अगर हम बात करते हैं तो नेल्सन है, हीव है, फ्री स्टाइल है, पॉइंट हेल है, ग्रीको रोमन है, ब्रिज तकनीक है। टेबल टेनिस की अगर बात करोगे तो हाफ वॉली है, ड्राइव स्पिन है, बैक हेड है, चाप है, ट्रेडल है। इन सब का संबंध किससे? इन सब का संबंध आपका टेबल टेनिस से होगा। बेटा आपका एसएससी पूछता है, ठीक है, क्योंकि आसान सवाल पर वो भी नहीं खेलता, उसको भी पता है कि आसान तो ये रट लेंगे, इनसे टफ पूछा जाए तो वो ये शब्दावली का इस्तेमाल करता है आपसे, यहाँ पर वो खेलता है, मतलब यहाँ पर फंसाने की कोशिश करता है वो बच्चों को, ठीक है।
डन है। तो हाफ वॉली है, ड्राइव स्पिन है, बैकेड है, चाप है, ट्विडल है। अगर हमें कोई मौका देता ना एग्जाम मतलब पेपर बनाने का, तो हम चीज़ों को कोशिश करते कि भाई जो रेगुलर में जो चीज़ें हो रही हैं हम बच्चों हम उन्हें वहाँ से क्वेश्चन पूछते, ठीक है। मतलब हम ये ना करते कि भाई तुम 500 साल पुराने जो क्वेश्चन है तुम वहाँ से उठा करके क्वेश्चन जो है वो पूछ रहे हो। भाई बहुत ही बेतुके सवाल पूछता है, है ना, बहुत ही ज़्यादा बेतुके। भाई जो हमारे जीवन में डेली चल रहा है वहाँ से हमसे पूछो ना, हम अपडेटेड हैं। आप क्यों हमें बाबा आदम के ज़माने में लेकर के जा रहे हो, समझ रहे हो? यहाँ से चीज़ें बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट बनेंगी आप लोगों की, यहाँ से, यहाँ से आपकी चीज़ें कैसी बनेंगी, मोस्ट मोस्ट इंपॉर्टेंट बनेगी। हम तो पहुँच भी ना पा रहे लिखने के लिए। मोस्ट मोस्ट इंपॉर्टेंट बनती है कि कौन सी ट्रॉफी का जो संबंध है वो किस खेल से, जैसे Ranji trophy, Duleep trophy, C K Naidu trophy, है ना, इन सब का संबंध जो है वो किस खेल से है। तो ध्यान से सुनिएगा। सबसे पहले सबसे पहले अगर हम बात करें रणजी ट्रॉफी, दिलीप ट्रॉफी, बेटा सारी इंपॉर्टेंट है, सारी, तीन बार पढ़ेंगे या दो बार। Ranji trophy, Duleep trophy, Irani cup, Deodhar trophy, Syed Mushtaq Ali T twenty trophy, Vijay Hazare trophy, Rani Jhansi trophy, Sheesh Mahal, C K Naidu trophy. ये सी के नायडू लिखा है, C K Naidu trophy, C K Naidu trophy, C K Naidu trophy, Sahara cup है, हुकूमत राय ट्रॉफी है, चार मीनार चार मीनार चैलेंजर ट्रॉफी है, गावस्कर बॉर्डर ट्रॉफी बहुत बार आपके एग्जाम में पूछी गई है कि अगर हम बात करते हैं गावस्कर बॉर्डर ट्रॉफी, ठीक है, उसके अलावा Anthony de Mello trophy, Gillette cup, Titan cup, Texaco cup, IPL. आसान है, क्रिकेट की तो सारी आसान है। देखो कैसे याद करोगे आप सारे के सारे, आप कहोगे मैम रणजी ट्रॉफी का संबंध क्रिकेट से है, मोस्ट इंपॉर्टेंट है। दिलीप ट्रॉफी का संबंध क्रिकेट से है, अति महत्वपूर्ण है। ईरानी कप का संबंध किससे होगा, तो क्रिकेट से होगा। अगर हम देवधर ट्रॉफी की बात करते हैं तो क्रिकेट से हो जाएगा। अगर हम बात करते हैं Syed Syed Mushtaq Ali T twenty trophy, Vijay Hazare trophy, Rani Jhansi trophy, इसके अलावा अगर हम बात करते हैं सी के नायडू ट्रॉफी, बहुत बार पूछी गई है। सहारा कप का संबंध जो है वो किससे है, तो सहारा कप का जो संबंध होगा वो क्रिकेट से ही होगा, सहारा कप। अच्छा, इसके अलावा अगर हम बात करते हैं तो चार मीनार चैलेंजर ट्रॉफी, चार मीनार चैलेंजर ट्रॉफी का संबंध भी किससे है, तो क्रिकेट से होगा। गावस्कर ट्रॉफी आप सभी को वैसे ही पता है कि गावस्कर ट्रॉफी का संबंध किससे है, क्रिकेट से है। अगर हम बात करते हैं किसको लेकर के, तो लास्ट हो जाएगा आप लोगों का Gillette cup, Titan cup, Texaco cup, IPL, इन सब का संबंध किससे है, तो इन सब का संबंध आपका क्रिकेट से ही होगा, ठीक है। स्पेशली पूछा जाता है कि रणजी ट्रॉफी का संबंध जो है वो किस खेल से है। सी के नायडू तो सबको पता है, विजय हजारे ट्रॉफी का देखो संतोष ट्रॉफी में और यहाँ के ट्रॉफी में आपको कंफ्यूज करता है वो, फुटबॉल में और क्रिकेट में हंड्रेड परसेंट डेफिनेटली फंसाता है, ठीक है। तो फुटबॉल हाँ फुटबॉल और फुटबॉल और फुटबॉल और फुटबॉल और किसमें? तो फुटबॉल और क्रिकेट में। बेटा, हम अगर एग्जामिनर होते तो सारे बच्चे पास होते, समझ रहे हो? क्योंकि मुझे ये पता है कि आप, हमने 360 डिग्री पढ़ाया है, बच्चा कहीं से भी आंसर कर देगा भाई, ऐसा थोड़ी है। बाकी ऐसा नहीं है एसएससी बहुत टफ क्वेश्चन पूछता है, वो करंट के क्वेश्चन बहुत हल्के उठाता है। मतलब बहुत टफ नहीं, बहुत आसान क्वेश्चन उठाता है करंट और स्टैटिक के। अब अच्छा आगे बढ़ते हैं। अगला क्वेश्चन हमसे क्या कह रहा है? Hockey Guru Nanak trophy, Dhyanchand trophy, Begum Rasool trophy, Maharaja Ranjit Singh gold cup, lady Ratan Tata trophy, Aga Khan cup का संबंध किससे है? हॉकी से? आगा खान कप का संबंध किससे हो जाएगा? तो आगा कप खान का संबंध जो है वो हॉकी से हो जाएगा। हिम गोल्ड की अगर हम बात करते हैं तो पूछना नहीं है। एशिया कप है, आगा खान कप है, वेलिंगटन। वेलिंगटन का जो संबंध है ना वो बोट से भी होगा। जब आप आगे चल करके बोट वाला पढ़ोगे ना, बोट रेसिंग, तो वहाँ पर भी आपको एक शब्द देखने को मिलेगा वेलिंगटन। तो वेलिंगटन का संबंध दोनों से होगा, हॉकी से भी और बोट रेस से भी, नौकायन जिसको कहा जाता है हिंदी में। तो ध्यान से देखिएगा, गुरु नानक ट्रॉफी है, गुरु नानक ट्रॉफी, ध्यानचंद ट्रॉफी, इसके अलावा अगर हम बात करते हैं Ranjit Singh gold cup, lady Ratan Tata trophy, Aga Khan cup, ठीक है, एशिया कप। एशिया कप के पहले लिखा होगा कि हॉकी एशिया कप है या क्रिकेट एशिया कप है, है ना। सिंगल एशिया कप आपको नहीं मिलेगा क्योंकि एशिया कप आप हॉकी में भी पढ़ोगे, एशिया कप आप क्रिकेट में भी पढ़ोगे। आगा खान कप हम ऑलरेडी पहले पढ़ चुके हैं। वेलिंगटन का संबंध हॉकी से ही हो जाएगा। Ranga Swami cup most most important बनता है कि रंगा स्वामी कप का संबंध जो है वो किस खेल से है, तो आंसर हमारा क्या बनेगा, रंगा स्वामी कप। रंगा स्वामी कप का संबंध जो है वो किससे हो जाएगा, तो रंगा स्वामी की अगर हम बात करेंगे तो हॉकी से। और इसके बाद अगर हम बात करते हैं तो जौहर कप का संबंध भी किससे होगा, तो ये भी आपका हो जाएगा हॉकी से। पूछो क्या बात पूछनी है, है ना सोनी बेटा पूछो। सोनी सोना सोना सोनिया मैं रूप दा नजर, पूछो सोनी क्या पूछना चाहते हो बताओ। जितने देर में आप ये कहते हैं ना मैम आपसे एक सवाल पूछे, बेटा इतने देर में तो पूछ लिया करो, ठीक है। जितनी देर में तुम्हें लगता है ना मैम आपसे एक सवाल पूछें क्या, तो इतनी देर में पूछ लिया करो।
चलो आगे बढ़ें। मैम जीके जीएस और इंग्लिश में कितने क्वेश्चन करने पड़ेंगे कि सिलेक्शन हो जाए? हैं बेटा, कुल मिला के अगर ये मान लो, अगर पच्चीस पच्चीस क्वेश्चन भी अगर आपके अकॉर्डिंग टू आपका एग्जामिनेशन कि आप कौन सा एग्जामिनेशन दे रहे हैं, तो कम से कम आप ये मानो कि आप आठ या दस क्वेश्चन या सात से आठ क्वेश्चन आप जीके जीएस में गलत कर सकते हैं। इससे ज़्यादा अगर आप गलत करते हैं ना तो फिर मैथ रीजनिंग में चीज़ें आपकी घटती चली जाती हैं। तो बच्चों का हंड्रेड परसेंट फोकस यही होता है कि एटलीस्ट हम जी के जी एस में अच्छा परफॉर्म करें, ठीक है। और जी के जी एस एक ऐसा सब्जेक्ट है कि जो आपका समय नहीं लेता। अगर आपको आता है तो टिक करो, नहीं आता तो फिर आगे चलो, है ना। आता है तो टिक करो, नहीं आता तो आगे चलो, आपको दिमाग तो खपाना नहीं होता। तो सबसे पहले समय में यानी सात से आठ मिनट का समय लगता है आपके जी के जी एस को सॉल्व करने में, बस, ठीक है। आ जाओ, अब चलते हैं हॉकी। तो गुरु नानक ट्रॉफी है, ध्यानचंद ट्रॉफी है, आगा खान कप है, रणजीत सिंह गोल्ड कप है, लेडी रतन टाटा है, इसके अलावा रंगा स्वामी कप है, जौहर कप है और वेलिंगटन कप। इन सभी के सभी का संबंध किससे होगा? तो इन सभी के सभी का संबंध हो जाएगा हॉकी से, ठीक है। इन सभी का संबंध किससे? तो इन सभी का संबंध हो जाएगा हॉकी से। अच्छा अच्छा, फुटबॉल, हॉकी और क्रिकेट तीनों की ट्रॉफीज आप लोगों के एग्जाम में जो वो भर भर के पूछता है। अच्छा, अब हम बात करते हैं फुटबॉल को लेकर के, तो ध्यान से देखिएगा, संतोष ट्रॉफी है, रणजी ट्रॉफी का संबंध जो होगा वो क्रिकेट से होगा, लेकिन जब हम संतोष ट्रॉफी की बात करते हैं तो संतोष ट्रॉफी का संबंध फुटबॉल से होगा। संतोष ट्रॉफी है, रोवर्स कप है, आशुतोष मुखर्जी ट्रॉफी सीजर कप है। अब तक वैसे पूछा नहीं गया तो इतना कोई वो नहीं देना है, है ना, बहुत ज़्यादा कि नहीं आएगा। देखो, अगर हम संतोष ट्रॉफी की बात करते हैं, संतोष के अलावा अगर हम बात करते हैं रोवर्स कप पूछा गया है। इसके अलावा सुब्रतो कप आपके एग्जाम में पूछा गया है, सुब्रतो मुखर्जी कप का संबंध जो है वो किस खेल से है, तो इसका संबंध हो जाएगा फुटबॉल से। अच्छा, इसके अलावा बारदोलाई ट्रॉफी बहुत बार पूछा गया है, बारदोलाई ट्रॉफी, डूरंड कप बहुत बार एग्जाम में आया हुआ है। इसके अलावा अगर हम बात करते हैं तो भाई एशिया कप, देखो यहाँ पर भी इस्तेमाल हो रहा है फुटबॉल कप, लेकिन वो लिख के देगा कि ये एशिया कप किसका है, फुटबॉल का है, हॉकी का है या क्रिकेट का है, ठीक है। तो एशिया कप से तो डरना ही नहीं है, सबसे आसानी है। फीफा वर्ल्ड कप तो आप सभी को पता ही है, और साथ में इंपॉर्टेंट बनता है ला लीगा कप का संबंध किससे है, है ना। ला लीगा कप का संबंध किससे है, ला लीगा ट्रॉफी का संबंध, तो ला लीगा ट्रॉफी का संबंध हो जाएगा फुटबॉल से, ठीक है, ला लीगा ट्रॉफी।
ला लीगा ट्रॉफी का संबंध किससे होगा? तो ला लीगा ट्रॉफी का संबंध हो जाएगा फुट फुट फुटबॉल से, ठीक है। तो संतोष ट्रॉफी है, रोवर्स कप है, सुब्रतो मुखर्जी कप है, इसके अलावा बारदोलाई ट्रॉफी है, डूरंड कप है, ला लीगा ट्रॉफी है, एशिया कप है, फीफा वर्ल्ड कप है। तो इन सब का संबंध किससे है? इन सब का संबंध हो जाएगा फुटबॉल से। फुटबॉल की तो आसान है भाई, स्पेशली जैसे उसने आपसे बोल दिया ला लीगा ट्रॉफी तो तुम वैसे ही फुटबॉल लगा दोगे, है ना। रणजी ट्रॉफी बोलेगा तो क्रिकेट लगाओगे, सी के नायडू ट्रॉफी बोलेगा तो क्रिकेट लगाओगे, है ना। जब हम आगा खान कप की बात करेंगे तो हॉकी आप वैसे ही लगा दोगे क्योंकि हमने हॉकी पढ़ रखा है, आगा खान कप का संबंध हॉकी से है, ठीक है। अगर हम ला लीगा ट्रॉफी की बात करते हैं तो ला लीगा का फुटबॉल से। संतोष ट्रॉफी बहुत बार पूछा जाता है कि संतोष ट्रॉफी का संबंध जो है वो किससे है, तो संतोष ट्रॉफी का संबंध हो जाएगा फुटबॉल से। हाँ, सैफ चैंपियनशिप भी किसकी होती है? तो फुटबॉल की होती है, ठीक है। रंगास्वामी कप और जोहर कप का संबंध किससे हो जाएगा? हॉकी से। बैडमिंटन के भी इंपॉर्टेंट है, डन है। मतलब आपके चार पांच या पांच सात स्पोर्ट्स ऐसे हैं, पांच या छह स्पोर्ट्स जहां से मतलब ट्रॉफी से क्वेश्चन जो है वो बन जाता है। इसके बाद हम बात करते हैं अग्रवाल कप। अग्रवाल कप ये बैडमिंटन से संबंधित है। सुदीरमन कप पूछा हुआ है एग्जामिनर ने। अच्छा, इसके बाद अमृत दीवान कप, साथ ही में उबेर कप, उबेर कप के अलावा थॉमस कप, थॉमस कप, ठीक है, थॉमस कप हो जाएगा, ऑस्ट्रेलिया कप हो जाएगा, इंडोनेशिया ओपन हो जाएगा। इसके अलावा अगर हम बात करते हैं तो नारंग कप का संबंध किससे है? तो बाई चांस बोले नारंग कप तो भाई बैडमिंटन, ठीक है, नारंग कप, नारंग कप का संबंध किससे होगा? बैडमिंटन से हो जाएगा। थाईलैंड ओपन की अगर हम बात करते हैं तो बैडमिंटन है। और इसके अलावा अगर आप बात करते हैं सोफिया कप, सोचो यहाँ पर तो चीज़ें कितनी आसान है, मतलब उतनी भी टफ नहीं है जितनी हमने सोची है। Agarwal cup, Sudirman cup, Amrit Diwan cup, Uber cup, Thomas cup, Australia cup, Indonesia open, Narang cup, Thailand open, Sofia cup, इन सभी के सभी का संबंध किससे होगा? इन सभी का सभी, सभी के सभी का संबंध आपका बैडमिंटन से होगा। अगर हम बात करते हैं टेनिस तो डेविस कप भाई सबसे पहले पूछा जाता है, डेविस कप का संबंध किससे है? तो डेविस कप है, मियामी ओपन है, इटालियन कप है, साथ ही में एटीपी की बात करेंगे तो एटीपी का संबंध किससे हो जाएगा? तो टेनिस से हो जाएगा। स्पेशली अगर हम बात करें तो भाई मियामी ओपन, मियामी ओपन का संबंध किससे है? तो मियामी ओपन का संबंध टेनिस से है। हाँ, नारंग कप का संबंध बैडमिंटन से, बिल्कुल एकदम ठीक कहा आपने कि नारंग कप का संबंध किससे होता है? तो नारंग कप का संबंध बैडमिंटन से हो जाएगा। डन रहा। अच्छा, अब अगर हम बात करें टीटी की यानी टेबल टेनिस की, तो टेबल टेनिस से हमें क्या याद रखना है? सिर्फ और सिर्फ रामानुज ट्रॉफी याद रखनी है, सिर्फ और सिर्फ रामानुज ट्रॉफी। इसके अलावा कुछ याद रखना है? बिल्कुल नहीं याद रखना, सिर्फ रामानुज ट्रॉफी। बाकी हम पढ़ लेते हैं, जैसे काबिलियन कप है, त्रावणकोर कप है, बर्ना ब्लैक कप है, राजकुमारी चैलेंज कप है, रामानुज ट्रॉफी है, स्वेथलिंग कप है, ठीक है, आर्थर वॉकर ट्रॉफी और थॉमस कप। अच्छा, थॉमस कप हमने पहले भी पढ़ा है, याद आ रहा है किसी को थॉमस कप? अभी रिसेंटली हम लोग पढ़ करके आए हैं थॉमस कप बैडमिंटन में। देखो थॉमस कप, थॉमस कप का संबंध जो है वो बैडमिंटन से भी होगा और थॉमस कप का संबंध जो है वो बिलियर्ड्स से भी होगा। बिलियर्ड्स देखा होगा ना, एक बड़ी सी टेबल होती है, है ना, टेबल होती है, एक लंबी सी स्टिक होती है, बहुत सारी बॉल्स होती हैं, तो उस स्टिक से जो है वो होल के अंदर से बॉल को जो है वो निकालना होता है, ठीक है। तो आप ये याद रखिएगा, टेबल टेनिस, तो टेबल टेनिस से कौन सी ट्रॉफी हो जाएगी? रामानुज ट्रॉफी का संबंध टेबल टेनिस से होगा। बिलियर्ड्स, आर्थर वॉकर ट्रॉफी और Thomas cup, Thomas cup badminton से भी है और थॉमस कप आपका किससे संबंधित है? तो ये बिलियर्ड्स से भी संबंधित है, ठीक है, थॉमस कप बिलियर्ड्स से भी संबंधित है। गोल्फ की अगर हम बात करते हैं तो भाई देखो, वार्कर कप है, राइडर कप है, सोलहेम कप है, राष्ट्रपति ट्रॉफी है, मुथैया गोल्ड कप है। बहुत बार पूछा गया है भाई, बहुत बार। देखो कितनी याद करनी है तो बहुत है हमारे लिए। देखो गोल्फ की अगर हम बात करते हैं तो वार्कर कप है, राइडर कप है, सोलहेम कप है। इसके अलावा अगर हम बात करते हैं तो मुथैया गोल्ड कप है, है ना, मुथैया गोल्ड कप। बस इतना काफ़ी है, इतना सफिशियंट है। ध्यान से देखो, वार्कर कप है, वार्कर के अलावा राइडर कप है, सोलहेम कप है, मुथैया गोल्ड कप है। इसके अलावा अगर हम बात करते हैं तो बस इतना काफ़ी है हमारे लिए, है ना, Walker, Ryder, Solheim, Muttiah gold cup. तो ये हमारे लिए क्या बनेगा, इंपॉर्टेंट बनेगा, ठीक है। Walker cup, Ryder cup, Solheim cup, Muttiah gold cup, इन सबका संबंध किससे है? गोल्फ से है। शतरंज में, शतरंज में देखो नायडू ट्रॉफी पूछी जाती है, खेतान ट्रॉफी है, Khaitan trophy, Naidu trophy, Limca trophy, ठीक है, इन सभी के सभी का संबंध किससे होगा? शतरंज से। ओलंपियाड, फोर्टी फोर्थ वाला चेस ओलंपियाड, फोर्टी फिफ्थ वाला चेस ओलंपियाड पूछा जाता है ना ओलंपियाड, तो ओलंपियाड का संबंध किससे हो जाएगा? चेस से, ठीक है। तो ओलंपियाड का संबंध चेस से। खेतान ट्रॉफी है, नायडू ट्रॉफी है, लिम्का ट्रॉफी है, तो इन सबका संबंध किससे होगा? हाँ जी, रैपिड चैंपियनशिप और प्लस ओलंपियाड, चेस ओलंपियाड, ठीक है, चेस ओलंपियाड। वॉलीबॉल की बात करोगे तो भाई इंदिरा प्रधान ट्रॉफी बस काफ़ी है, इंदिरा प्रधान ट्रॉफी। और इंदिरा प्रधान ट्रॉफी का संबंध किससे है? तो इंदिरा प्रधान ट्रॉफी का संबंध हो जाएगा वॉलीबॉल से। मुक्केबाजी की अगर हम बात करते हैं तो कुछ याद रखने के लायक है क्या? कुछ याद नहीं रखना है तो मैं ना फेडरेशन कप अगर चाहो तो याद रख सकते हो, फेडरेशन कप संबंधित किससे हो जाएगा? मुक्केबाजी से। बाकी एथलेटिक्स में भी कुछ खास याद रखने की जरूरत नहीं है। बिलियर्ड्स हम आपको पहले ही बता करके आ चुके हैं। हाँ भाई देखो, राधा मोहन कप पूछा जाता है, कि राधा मोहन कप का संबंध किससे है? तो इससे हो जाएगा पोलो से, ठीक है। अक्सर लोग हॉकी लगाते हैं, लेकिन राधा मोहन कप का संबंध किससे है? तो राधा मोहन कप का संबंध आपका हो जाएगा हॉकी से, ठीक है। राधा मोहन कप किससे संबंधित है? हॉकी से। अगर हम बात करते हैं निशानेबाजी तो भाई वेल्स कप है ना, कभी कभी वेल्स पूछ लेता है, तो वेल्स कप का संबंध किससे होगा? निशानेबाजी से, यानी कि आर्चरी से, ठीक है। आर्चरी, तीरंदाजी, आर्चरी, तीरंदाजी। बास्केटबॉल की अगर आप बात करोगे तो कोई याद रखने की वैसे नीड है नहीं कि बास्केटबॉल से कुछ याद रखो। हॉर्स रेसिंग है, कबड्डी है, कब, खेतान कप का संबंध कबड्डी से है, ठीक है। खेतान कप का संबंध कबड्डी से है और दुबई कप का संबंध भी किससे होगा? कबड्डी से होगा। बस इतना ही याद रखना है, ज़रूरी नहीं है कि आप याद रखें इन्हें, है ना, बिल्कुल ज़रूरी नहीं है। आप केवल इतना याद रख लें, खेतान ट्रॉफी और दुबई कप, ठीक है। खेतान ट्रॉफी, खेतान ट्रॉफी के अलावा दुबई कप, खेतान ट्रॉफी और दुबई कप, तो दोनों का संबंध किससे हो जाएगा? तो दोनों का संबंध हो जाएगा आपका कबड्डी से, खेतान और खेतान और दुबई। अच्छा, इसके अलावा ये बताओ, हम आपको वेलिंगटन ट्रॉफी पहले बता करके आए हैं, कोई बताएगा कि मैम आपने वेलिंगटन ट्रॉफी कहाँ पर बताया है? अभी रिसेंटली हम आपको वेलिंगटन ट्रॉफी बता करके आए हैं कि वेलिंगटन का संबंध जो है वो नौकायन से भी है, और एक स्पोर्ट्स और था जिसका संबंध जो है वो वेलिंगटन से होगा। ध्यान से देखो, क्वेश्चन कह रहा है वेलिंगटन ट्रॉफी, नेहरू ट्रॉफी, दोनों ट्रॉफी याद रखिएगा। वेलिंगटन ट्रॉफी और नेहरू ट्रॉफी का संबंध नौकायन यानी कि बोट रेस से है, ठीक है। वर्धमान ट्रॉफी का संबंध किससे होगा? भारतोलन से है। बाकी अगर हम बात करते हैं वर्धमान शील्ड वर्ल्ड कप का संबंध किससे है, तो कुश्ती से। भारत केसरी भी एक एग्जाम में पूछी जा चुकी है, तो भारत केसरी का संबंध भी किससे है? भारत केसरी का संबंध भी आपका कुश्ती से है, ठीक है। तो एक नज़र घुमा ली जाए पहले भाई, ऐसे कैसे चलेगा, है ना, ऐसा कैसे चलेगा रिया मैम, एक बार आप वापस से रिपीट करा दो। आ जाओ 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 आ जाओ, फटाफट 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 फटाफट। यहाँ से हम लोगों ने चीज़ों को सीखना शुरू किया था। रणजी ट्रॉफी है, दिलीप ट्रॉफी है, ईरानी कप है, देवधर ट्रॉफी है, Syed Mushtaq Ali T twenty trophy है, विजय हजारे ट्रॉफी है, रानी झांसी ट्रॉफी है, सी के नायडू ट्रॉफी है, सहारा कप है। इसके अलावा अगर हम बात करते हैं चार मीनार चैलेंजर ट्रॉफी है, गावस्कर ट्रॉफी है, बाकी जिलेट कप है, टाइटन कप है, टैक्सिको कप है, ये सबके संबंध क्या हो जाएंगे? इन सभी का संबंध हो जाएगा आपका क्रिकेट से। अच्छा, इसके अलावा गुरु नानक ट्रॉफी है, ध्यानचंद ट्रॉफी है, रणजीत सिंह गोल्ड कप है, लेडी रतन टाटा ट्रॉफी है, आगा खान कप का संबंध किससे है? हॉकी से है। एशिया कप है, वेलिंगटन है, वेलिंगटन कप का संबंध भी किससे हो जाएगा? हॉकी से। रंगा स्वामी और जौहर कप, स्पेशली ना रंगा स्वामी और जौहर कप पर फोकस होता है, और जौहर, रंगा स्वामी और जौहर में भी अगर हम बात करते हैं तो जौहर कप का संबंध जो है वो किससे है? तो आंसर हमारा बनेगा हॉकी से। नेक्स्ट की तरफ हम चलते हैं। संतोष ट्रॉफी है, रोवर्स कप है, आशुतोष मुखर्जी ट्रॉफी है, सुब्रतो मुखर्जी कप है, बारदोलाई ट्रॉफी है, डूरंड कप है। इसके अलावा अगर हम बात करते हैं तो एशिया कप है, फीफा वर्ल्ड कप है, ला लीगा ला लीगा बहुत बार पूछा गया है। तो ला लीगा का संबंध किससे होगा? ला लीगा का, ला लीगा का संबंध हो जाएगा फुटबॉल से। बैडमिंटन की अगर हम बात करते हैं तो अग्रवाल कप है, सुदीरमन कप है, अमृत दीवान कप है, उबेर कप है, थॉमस कप। हम आपको बताया ना थॉमस कप का आगे भी संबंध है, ठीक है, थॉमस कप है। इसके अलावा ऑस्ट्रेलिया कप है, इंडोनेशिया ओपन है, नारंग कप है, थाईलैंड ओपन है, सोफिया कप है। तो इन सभी का संबंध किससे है? तो इन सभी का संबंध हो जाएगा आपका बैडमिंटन से। टेनिस की अगर हम बात करते हैं तो डेविस कप है, मियामी ओपन है, इटालियन कप है, एटीपी कप है, ठीक है, गफ्फार कप है। तो इन सभी का संबंध टेनिस से हो जाएगा। रामानुज ट्रॉफी का संबंध किससे है? टीटी से। टीटी की अगर हम बात करते हैं तो टेबल टेनिस, ठीक है, रामानुज ट्रॉफी का संबंध टीटी या टेबल टेनिस। अच्छा, अगर हम बात करते हैं आर्थर वॉकर ट्रॉफी और थॉमस कप, तो थॉमस कप का संबंध वहाँ बैडमिंटन में भी हमने पढ़ा है और थॉमस कप का संबंध यहाँ बिलियर्ड्स में भी आपको देखने को जो है वो मिल जाएगा। वार्कर कप है, राइडर कप है, सोलहेम कप है। सोलहेम स्पेशली पूछ लेता है कभी कभी, तो सोलहेम कप है, मुथैया गोल्ड कप, तो इनका संबंध किससे हो जाएगा? तो इनका संबंध हो जाएगा आपका गोल्फ से। खेतान ट्रॉफी है, नायडू ट्रॉफी है, लिम्का ट्रॉफी है और शतरंज ओलंपियाड है। इसके अलावा अगर हम बात करते हैं तो रैपिड चैंपियनशिप, इन सभी का संबंध किससे है? तो इन सभी का संबंध शतरंज से है। वॉलीबॉल की अगर हम बात करते हैं तो इंदिरा प्रधान ट्रॉफी का संबंध किससे है? वॉलीबॉल से। बिलियर्ड्स, आर्थर वॉकर और थॉमस कप। पोलो की अगर हम बात करते हैं राधा मोहन कप, तो राधा मोहन कप का संबंध हॉकी से नहीं है, राधा मोहन कप का संबंध किससे हो जाएगा बेटा जी? पोलो से हो जाएगा। इसके बाद हम लोगों ने किससे सीखा? तो हमने सीखा भाई कबड्डी, खेतान ट्रॉफी और दुबई कप, है ना, खेतान ट्रॉफी और दुबई कप, ठीक है, खेतान ट्रॉफी और दुबई कप संबंध किससे हो जाएगा दोनों का? तो आंसर हमारा बनेगा मैम कबड्डी। अच्छा, इसके बाद हम लोगों ने नौकायन पढ़ा, वेलिंगटन ट्रॉफी, नेहरू ट्रॉफी और अमेरिकन कप, ठीक है, तो इनका संबंध किससे हो जाएगा? नौकायन से। वर्धमान ट्रॉफी की अगर हम बात करते हैं तो भारतोलन, ठीक है, वर्धमान ट्रॉफी भारतोलन। भारत केसरी का संबंध कुश्ती से और वर्धमान शील्ड का संबंध भी किससे हो जाएगा? कुश्ती से। अच्छा, ये ओलंपिक खेल है, अगर आप कहो तो मैं आज पढ़ा दूँ या फिर नेक्स्ट क्लास में कंप्लीट करना है इन्हें, क्योंकि आज आपके पास ऑलरेडी याद करने वाला मटेरियल बहुत ज़्यादा हो गया है, ऐसा मुझे लगता है पर्सनली। बट अगर आप कहोगे तो हम 10 मिनट और पढ़ा देंगे, जिससे ये हो जाएगा कि हम कल थोड़ा सा क्या कर लेंगे, एक बार टू इंटू की स्पीड से हम रिवीजन कर लेंगे। तो आप जैसा चाहें आप वैसा हमसे क्या कर सकते हैं, डिस्कशन कर सकते हैं। बेटा स्टैटिक जी के एक ऐसा सब्जेक्ट है जिसको हम बोलते हैं फैक्चुअल सब्जेक्ट। फैक्चुअल का मतलब होता है कि इसमें सिर्फ आपके फैक्ट्स होते हैं, आपको थ्योरी नहीं मिलती है। आप ये सोचें कि हम कोई आ, हम आपको कोई लाइक हम आपको कोई ट्रिक बता दें, या बेटा एग्ज़ाम में ना जितने भी ट्रिक्स होती हैं ना वो सब फेल हो जाती हैं। तो static is based on बेस्ड ऑन ऑप्शनल, या फिर आप ये भी बोल सकते हैं कि फैक्चुअल डाटा होता है इसमें सारा का सारा ना, सारे के सारे हमें फैक्ट्स रटने होते हैं एक एक चीज़ को अलग अलग तरीके से। डन रहा? चलो तो हम थोड़ा सा एक बार इसको पढ़ लेते हैं, सीख लेते हैं कि ओलंपिक एक्चुअल में है क्या और मतलब अब तक हुआ क्या। बस पाँच मिनट लगेगा, ज़्यादा समय नहीं लगेगा। ध्यान से देखो, अगर हम बात करते हैं ओलंपिक गेम्स की तो भाई देखो तेईस जून को हम लोग क्या मनाते हैं, ओलंपिक दिवस मनाते हैं। आप सभी को पता है क्योंकि तेईस जून 1896 को जो है वो इंटरनेशनल ओलंपिक कमेटी की स्थापना होती है, ठीक है। देखो ओलंपिक खेल्स के बारे में हम पढ़ेंगे, ओलंपिक खेल के बारे में क्या पढ़ेंगे, तो सबसे पहले अगर हम बात करते हैं तो ओलंपिक डे हम कब मनाते हैं, तो ओलंपिक दिवस, तो ये जो ओलंपिक दिवस है ये हम तेईस जून को मनाते हैं, ठीक है, तेईस जून को। इसके अलावा अगर हम बात करते हैं तो आधुनिक ओलंपिक खेल प्रतियोगिता का आरंभ 1896 में फ्रांस के पियरे डी कोबार्टिन के प्रयासों से यूनान के एथेंस शहर में हुआ। फर्स्ट वाले जो ओलंपिक होते हैं वो कहाँ पर होते हैं, तो वो यूनान, यूनान के एथेंस में। हमारे लिए केवल ये मायने रखता है कि पहले वाले ओलंपिक कहाँ पर हुए। हर चार साल में एक बार इनका आयोजन होता है, ठीक है, हर चार साल में इनका एक बार आयोजन होता है ओलंपिक का। तो ध्यान रखिएगा, अगर मैं आपसे कहूँ आधुनिक ओलंपिक खेल प्रतियोगिता का प्रारंभ 1896 में जो फ्रांस के पियरे डी कोबार्टिन है, इनके प्रयासों से यूनान के एथेंस शहर में जो है वो शुरू हुआ। पहले वाले ओलंपिक कहाँ पर खेले गए, यूनान, यूनान के एथेंस में, ठीक है। पहले वाले ओलंपिक कहाँ पर खेले गए, तो यूनान, यूनान के एथेंस में जो है वो फर्स्ट वाले ओलंपिक खेले गए थे। अंतर्राष्ट्रीय ओलंपिक समिति की स्थापना 23 जून 1894 को होती है, इसीलिए 23 जून को हम लोग क्या मनाते हैं, ओलंपिक दिवस के रूप में मनाते हैं या इंटरनेशनल ओलंपिक डे के रूप में हम लोग सेलिब्रेट करते हैं, क्योंकि इसी दिन इंटरनेशनल ओलंपिक कमेटी की जो है वो स्थापना होती है 1894, ठीक है, 23 जून 1894। और उसके बाद 96 में पहले वाले ओलंपिक होते ही है एथेंस यूनान में। उसके बाद अगर हम चलते हैं तो इसका जो मुख्यालय है वो कहाँ पर हो जाएगा, तो ल्यूसाने स्विट्जरलैंड में। इंटरनेशनल ओलंपिक कमेटी का हेडक्वार्टर कहाँ पर मिलेगा, तो इंटरनेशनल ओलंपिक कमेटी का हेडक्वार्टर आपको मिलता है ल्यूसाने स्विट्जरलैंड में। इसके बाद अगर हम बात करते हैं तो इस समय इंटरनेशनल ओलंपिक कमेटी के जो हेड है या जो अध्यक्ष है उनका नाम क्या हो जाएगा, तो इनका नाम हो जाएगा थॉमस बाक, ठीक है। नाम इनका क्या होगा, तो इनका नाम हो जाएगा थॉमस बाक, ठीक है, थॉमस बाक। अच्छा, आप ओलंपिक ध्वज देखा होगा, नहीं भी देखा होगा तो हम आपको दिखा देते हैं। बोला जाता है कि उसमें कलर कितने होते हैं, देखो फाइव तो उसमें सर्कल होता है, एक कलर होता है। तो इफ अगर आप लोगों से कलर पूछा जाए तो टोटल उसमें कलर कितने हैं, और टोटल उसमें छः कलर होते हैं, हमें केवल इतना याद रखना है। देखो पाँच चक्र होते हैं जो एक दूसरे से मिले हुए दर्शाए गए हैं, जो कि विश्व के कितने छह महाद्वीपों को नहीं पाँच महाद्वीपों को क्या करते हैं आपस में दर्शाते हैं, है ना। फाइव कॉन्टिनेंट्स को जो है वो आपस में एक दूसरे से क्या करते हैं, प्रेजेंट करते हैं, फाइव कॉन्टिनेंट्स को, ठीक है। पाँच महाद्वीप को हम एक बार आपको दिखा देते हैं, ये रहा, ध्यान से देखो, यूरोप को ब्लू वाला यूरोप को, ब्लैक वाला अमेरिका अफ्रीका को, रेड वाला अमेरिका को, येलो वाला एशिया को और ग्रीन वाला किसको? तो ग्रीन वाला ऑस्ट्रेलिया को। अच्छा फेस्टिवल छूट गया था बेटा, उड़ीसा के फेस्टिवल छूटे थे, ठीक है, कल के सेशन में छूट गया था क्या? केवल और केवल उड़ीसा के फेस्टिवल रह गए थे, तो वो हम आपको करा देंगे अभी, ठीक है, थोड़ा सा क्लास के एंड में। चलो, तो नीला वाला किसको रिप्रेजेंट कर रहा है? नीला वाला यूरोप को, काला वाला अफ्रीका को, लाल वाला आ, उत्तर और दक्षिण अमेरिका को, पीला वाला एशिया को और हरा वाला ऑस्ट्रेलिया को। हमारे लिए इंपॉर्टेंट कौन सा बनेगा? तो हमारे लिए इंपॉर्टेंट बनता है ये येलो वाला। येलो वाला किसको रिप्रेजेंट कर रहा है? तो येलो वाला रिप्रेजेंट कर रहा है एशिया को, ठीक है। येलो वाला किसे रिप्रेजेंट कर रहा है? तो येलो वाला रिप्रेजेंट कर रहा है एशिया को। अब ज़रा ध्यान से देखते हैं, ओलंपिक जो ध्वज आप देखोगे उसमें टोटल आपको कितने कलर देखने को मिलेंगे? सिक्स कलर। फाइव तो आपके कॉन्टिनेंट्स हो गए और एक वो जो वाइट जिस बैकग्राउंड पर वो बना हुआ है आपका फ्लैग, ठीक है। ओलंपिक फ्लैग में टोटल जो कलर आपको देखने को मिलते हैं वो सिक्स कलर देखने को मिलते हैं। हालांकि इसका जो बैकग्राउंड होता है वो कैसा होता है? वो वाइट होता है। अच्छा, ये याद रखिएगा कि इस ध्वज को किसने डिज़ाइन किया है? तो कॉर्बोटिन के द्वारा इसको डिज़ाइन किया गया है। पहली बार 1920 में इस ध्वज का जो है वो इस्तेमाल किया गया। इंपॉर्टेंट क्या बनेगा? उद्देश्य, है ना। ओलंपिक का जो मेन उद्देश्य है या ओलंपिक का जो मेन एम है वो क्या हो जाएगा? तो ध्वज का उद्देश्य हो जाएगा सिटियस, अल्टियस, फोर्टियम और कम्युनिटर। कम्युनिटर को 2020 वाले ओलंपिक में ऐड किया गया था, 2020 वाले ओलंपिक में ऐड किया गया था। अब ध्यान से देखो आप सारे के सारे, इसमें सिटियस का मतलब होता है जो बहुत तेज होता है, है ना। सिटियस का मतलब होता है कि आप ऐसा करो, बेटा तुम तो बिल्कुल कमियों पे कमियां निकाल दिए हो, अवार्ड्स भी कराने हैं मैम आपने अभी, एक कह रहा अवार्ड, दूसरा कह रहा फेस्टिवल और तीसरा कहेगा फिर मैम स्पोर्ट्स भी कराने हैं आपको। भाई साहब इतना सारा वर्क पेंडिंग हो गया, मेरे को लग रहा है कि एक्स्ट्रा लेक्चर लेना पड़ेगा एक। चलो लेते हैं ना इस गुरुवार को, या गुरुवार को देखते हैं, अगर आप इफ स्लॉट फ्री हुआ तो हम एक्स्ट्रा ले लेंगे, ठीक है। चलो ध्यान से देखते हैं, देखो ध्यान से देखते हैं, ध्वज का उद्देश्य क्या हो जाएगा? सीटीएस। सीटीएस का मतलब होता है जो आप अपने आप को तेज बनाएं, ठीक है। सीटीएस का मतलब होता है आप अपने आप को तेज बनाएं। अल्टीएस का मतलब होता है आप ऊंचाई को टच करें, आप ऊंचाई को छुएं। फोर्टियम का मतलब होता है आप बलवान बने और कम्युनिटर का मतलब होता है कि ये सारी चीजें हमें साथ साथ करनी है, ठीक है। ये जितनी भी चीजें हम देख रहे हैं इन सबको हमें क्या करना है, इन सबको हमें साथ साथ करना है। तो सीटीएस का मतलब तेज बनो, अल्टीएस का मतलब ऊंचाई को छुओ, फोर्टियम का मतलब हो जाएगा अपने आप को स्ट्रॉन्ग करो, बलवान बनो, और कम्युनिटर का मतलब होता है साथ साथ। ये सारी चीज़ें हमें कैसे करनी है, ये सारी की सारी चीज़ें हमें साथ साथ करनी है, ठीक है। तो मेन हमारे लिए क्या बनेगा, उद्देश्य। बेटा आपको दुखी नहीं करेंगे किसी बात को लेकर के, मुझे भी पता है कि मुझे कितना और क्या क्या करवाना है, ठीक है। तो हम परेशान नहीं करेंगे आपको।
ये फ्लैग है, ये हम आपको बता रहे थे, ये वाला जो है ये इसका बैकग्राउंड हो जाएगा और ये पांच कॉन्टिनेंट्स के लिए ये जो है आपको सर्कल देखने को मिलेंगे फाइव, ठीक है, फाइव। अच्छा, ओलंपिक मशाल वैसे आज तक एक बार भी नहीं पूछा गया कि कब इसकी शुरुआत हुई, कब इसको पहली बार जलाया गया, फिर भी हम पढ़ लेते हैं। इसे जलाने की शुरुआत 1928 में होती है। पहली बार मशाल को मीनार के ऊपर जो है वो जलाई गई। बाकी इस समय जो मशाल है ना हाथ वाली, वो 1836 में जो है वो जलानी शुरू हुई। पहली बार कब? तो पहली बार 1928 में शुरू होती है और इस समय जो आप मशाल जला रहे हैं वो 1936 में हाथ वाली मशाल, कौन सी वाली? ये वाली, ठीक है। मशाल को देखना है, वुमेन को नहीं देखना है, सिर्फ और सिर्फ मशाल को देखें, ठीक है। तो पहली बार मशाल 1928 में, इस समय जो हाथ वाली मशाल आप देखते हैं वो 1830, 1936 में जो है वो जलाई गई है। ओलंपिक खेलों का टीवी पर पहली बार जो ब्रॉडकास्ट हुआ था वो 1960 में हुआ था। ओलंपिक मेडल देने की शुरुआत 1904 में हुई थी। ओलंपिक का शुभंकर जो है वो 1968 में आया, यानी कि हर साल इसका जो मैस्कॉट है वो चेंज होता है वैसे तो, ठीक है। तो ओलंपिक का इंपॉर्टेंट क्या बनेगा कि फर्स्ट टाइम इसका आ, हम बोल सकते हैं कि ओलंपिक खेलों का जो टीवी पर प्रसारण हुआ था वो 1960 में हुआ था, ठीक है, 1960 में। बाकी ओलंपिक मेडल कब से देने शुरू हो गए? तो 1904 से ही इनकी शुरुआत जो है वो हो चुकी है। बाकी ये सब है, ये मेरे ख्याल से कल करा देते हैं, बहुत ज़्यादा हो गया, ठीक, कल करा देंगे, बहुत ज़्यादा हो गया, ठीक है। अच्छा, हम एक बार आपको क्या बता देते हैं, वो जो टू मिनट समरी होती है ना, ये स्पोर्ट्स इवेंट है, ठीक है, ये हम आपको कल कराएंगे। ये बहुत सारा बचा है ना, थोड़ा नहीं है, बहुत ज़्यादा डेटा है, कल होगा ये, है ना, थोड़ा नहीं है, बहुत ज़्यादा है। मेरे ख्याल से कल भी इसी का पार्ट होएगा, ऐसा हो नहीं सकता कि कल कोई नया टॉपिक हो, कल यही टॉपिक है, मुझे ऐसा लग रहा है, ठीक है। हम लोग जैसे टू मिनट समरी अक्सर देखते हैं, तो टू मिनट समरी में हम लोग क्या क्या देखेंगे। अब एक बार आप उड़ीसा कर लो, उड़ीसा के फेस्टिवल बच गए थे ना, उड़ीसा देखो, उड़ीसा की अगर हम बात करते हैं तो धानु जात्रा, धानु जात्रा, धानु जात्रा के अलावा बाली जात्रा, धानु जात्रा, बाली जात्रा, धानी जा, धानु जात्रा, बाली जात्रा, बाली जात्रा, रज पर्व, रज पर्व, राजा परबा फेस्टिवल, राजा परबा, राजा परबा फेस्टिवल या राजा परबा महोत्सव। अच्छा, उड़ीसा का एक बड़ा फेमस फेस्टिवल है, कोई मुझे बताएगा कौन सा फेस्टिवल है? एक फेस्टिवल और है, एक फेस्टिवल और है, ज़रा एक बार आप बताएं कि कौन सा फेस्टिवल है जो उड़ीसा का बड़ा फेमस है। नुआखाई फेस्टिवल, ठीक है। अगर हम बात करते हैं किसको लेकर के, तो नुआखाई, नुआखाई फेस्टिवल या नुआखाई महोत्सव, नुआखाई महोत्सव ये कहाँ का होगा? तो नुआखाई महोत्सव हो जाएगा आपके उड़ीसा का, ठीक है। नुआखाई महोत्सव कहाँ का हो जाएगा? उड़ीसा का। अरुणाचल प्रदेश की अगर हम बात करेंगे, अरुणाचल प्रदेश, अरुणाचल के तो शायद हम करवा दिए थे, मुझे याद है, अरुणाचल प्रदेश। अगर हम अरुणाचल अरुणाचल की बात करते हैं तो अभी रिसेंट में हमने चचिन चराई फेस्टिवल पढ़ा है करंट अफेयर क्लास में। चचिन चराई फेस्टिवल या चचिन चराई महोत्सव, चचिन चराई महोत्सव। प्लस अगर हम बात करते हैं तो सोलुंग, सोलुंग फेस्टिवल या सोलुंग महोत्सव कहाँ का है, तो ये अरुणाचल प्रदेश का ही है। इरीमानु इरतफा फेस्टिवल और एक होता है आपका गान नगाई फेस्टिवल, ये मणिपुर के हैं। तो अगर इमेजेस के साथ लाएंगे तो ज़्यादा समझ आएगा, ऐसे समझ नहीं आएगा सिर्फ बोलने भर से। चचिन चराई, हाँ जी चचिन चराई। तो आज के सेशन को हम लोग क्या रखते हैं, आज के सेशन को हम लोग यहीं तक रखते हैं। मैं मुलाकात करूंगी कल। कल का टॉपिक छोटा ही है, कल कम बचेगा ना, तो कल जो बाकी के टॉपिक्स बचे हैं कल हम वो निपटा लेंगे, ठीक है। आते ही एक आपका फेस्टिवल वाला थोड़ा सा बच गया है और एक आपका मेरे ख्याल से कल आ, वो सबसे स्टार्टिंग में कौन सा टॉपिक पढ़ाए थे हम आपको, प्राइज वाला ना, नोबेल प्राइज वगैरह। तो एक तो आपका नोबेल प्राइज बच गया है, थोड़ा सा आपको मुझे गैलेंट्री अवार्ड्स भी कराने हैं, मतलब गैलेंट्री अवार्ड्स शायद नोट्स नहीं दिए हैं हम उसके, तो गैलेंट्री अवार्ड्स, फेस्टिवल्स और प्राइस, ठीक है, और ये वाला जो बचा है ये सब हम कल करवा देंगे आपको, ठीक है। चलो तो आज के सेशन को हम लोग यहीं तक रखते हैं। Thank you so much, bye bye, best of luck, have a good day. सुबह आठ बजे जो क्लास होती है उसको ज्वाइन किया करो, ठीक है। Thank you so much, bye bye, best of luck.